Hello student, Chawda sir lecture के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। कक्षा बारहवीं, विषय भौतिकी, प्रश्नबेंक 2021-22 में हम अभी तक छह इकाई के बहुविकल्पीय प्रश्नों और ऑब्जेक्टिव टाइप जितने भी रिक्त स्थान और बहुविकल्पीय प्रश्न थे वो हमने देखे हैं। अब इस यूनिट, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको इकाई छह अध्याय नौ के ऑब्जेक्टिव का अध्ययन कराएँगे। अगर आपने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को क्लिक करें जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुँच जाए। तो आइए शुरुआत करते हैं अध्याय नौ इकाई छह। सबसे पहले ब्लूप्रिंट पर नजर डाल लें तो इकाई छह, नौ और दस दो पार्ट से मिलकर बनी है और इसके चौदह अंक, सबसे बड़ी यूनिट चौदह अंक की यूनिट है ये, चौदह अंक देगी हमको ये यूनिट। इसमें सात ऑब्जेक्टिव है आप लोगों को, दो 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 नंबर के प्रश्न है और एक तीन नंबर का प्रश्न है, चौदह नंबर की है। और अध्याय नौ और दस दो पार्ट इसके अंदर है। सबसे पहले हम इसके रिक्त स्थानों के बारे में आप लोगों से चर्चा करते हैं। एक सूक्ष्मदर्शी की लंबाई बढ़ाने पर उसकी आवर्धन क्षमता, तो एक सूक्ष्मदर्शी की लंबाई बढ़ाने पर उसकी आवर्धन क्षमता भी बढ़ जाती है। लेंस की क्षमता का मात्रक डायोप्टर होता है। आकाश का नीला दिखाई देना प्रकाश के कारण होता है, प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। यहाँ पे बीच में खाली स्थान भी बन सकता था ये, प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण, प्रकीर्णन। एक स्वस्थ नेत्र की स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी 25 सेंटीमीटर होती है और चंद्रमा से देखे जाने पर आकाश का रंग काला दिखाई देता है। तो ये पाँच ऑब्जेक्टिव आप लोगों की स्क्रीन के सामने रिक्त स्थान में पूर्ति कीजिए, इनका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए। इसके बाद हम आप लोगों को इसके सही विकल्प बताते हैं। तो सही विकल्प देखते हैं। निम्न में से किस रंग के लिए कांच का अपवर्तनांक न्यूनतम होता है? उन्होंने पूछा है निम्न में से किस रंग के लिए कांच का अपवर्तनांक सबसे कम या न्यूनतम होता है? तो वो कम होता है हमारा लाल रंग का। एक लेंस की फोकस दूरी किस रंग के लिए न्यूनतम होती है? एक लेंस की फोकस दूरी किस रंग के लिए न्यूनतम होती है? वो बैंगनी रंग के लिए होती है। हीरे की चमक का कारण, हीरे की चमक का कारण होता है पूर्ण आंतरिक परावर्तन। और एक 20 सेंटीमीटर फोकस वाले अवतल लेंस को 25 सेंटीमीटर फोकस वाले अवतल लेंस के संपर्क में रखे तो संयोजन की फोकस दूरी कितनी होगी? तो वो होगी आपकी माइनस सौ सेंटीमीटर। तो ये इसका भी स्क्रीनशॉट आप लोग ले लीजिए। हमने बिल्कुल छोटे से छोटे वीडियो बनाने की कोशिश की है, ज़्यादा लंबे हम आपको वीडियो नहीं खींच रहे हैं। चैनल पर बने रहिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक मिल जाए। और अगले वीडियो का इंतज़ार कीजिए। हम अगले वीडियो में अध्याय दस, इसी इकाई के अध्याय दस को लेकर आएँगे। तब तक के लिए धन्यवाद।